नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? दोस्तों, आज बात करेंगे world cup 2023 में Australia vs pakistan के बीच मैच के बारे में। दोस्तों, वनडे विश्व कप 2023 में पाकिस्तान की लगातार दूसरी हार, ऑस्ट्रेलिया ने बासठ रन से हराया, यह उसकी लगातार दूसरी जीत है। दोस्तों, विश्व कप के अठारहवें मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को बासठ रन से हरा दिया है। वनडे विश्व कप में यह पाकिस्तान की लगातार दूसरी हार है। बेंगलुरु में एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। ऑस्ट्रेलिया ने 50 ओवरों में 9 विकेट पर तीन सौ सड़सठ रन बनाए। इसके जवाब में पाकिस्तान 305 रन पर ऑल आउट हो गई और मैच हार गई। दोस्तों, इस हार के बाद पाकिस्तानी जनता अपनी टीम को गाली दे रही है, यहाँ तक कि अपनी टीवी तक फोड़ दे रहे हैं। कप्तान बाबर आजम को कप्तानी छोड़ने की धमकी दे रहे हैं। pakistani fans बेहद निराश है। पाकिस्तान टीम की लगातार दूसरी हार से पाकिस्तानी जनता में बौखलाहट साफ दिखाई देता है। दोस्तों, इस मैच में ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए डेविड वार्नर एक और मिशेल मार्श के 121 रनों की बदौलत तीन सौ सड़सठ रन का विशाल स्कोर खड़ा किया। पाकिस्तान के लिए शाहीन अफरीदी पाँच विकेट और हारिस राउफ ने तीन विकेट लिए। दोस्तों, पाकिस्तान की टीम पैंतालीस दशमलव तीन ओवर में 305 रन पर सिमट गई और मैच बासठ रन से हार गई। पाकिस्तान के लिए इमामुल हक ने 70 और अब्दुल्ला शफीक ने चौंसठ रन की पारी खेली। इसके बाद कोई भी बल्लेबाज बड़ी पारी खेलने में नाकाम रहे। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के एडम जंपा ने चार और पैट कमिंस और मार्कस स्टोइनिस ने दो दो विकेट लिए। दोस्तों, यह पाकिस्तान की लगातार दूसरी हार है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।